Guys welcome to my channel Tarun sir. So guys आज इस वीडियो में हम लोग पैटर्न के कुछ प्रोग्राम्स बनाएंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं, देखते हैं पैटर्न कौन-कौन से अपन बना रहे हैं। तो सबसे पहला जो पैटर्न मैं आपको बनवाऊंगा वो ये है हमारे पास। हमें प्रिंट करना है one one two one two three one two three four one two three four five. तो गाइज प्रीवियस वीडियो में हमने जो पैटर्न बनाया था वो ये पैटर्न था one two three four five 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 and one two three four five. देखिए इस पैटर्न को समझने के लिए ये वाला पैटर्न आपको आना जरूरी है, कंपलसरी है। तो पहले मैं आपको एक बार ये वाला कोड रिकॉल करवा देता हूँ। एग्जिस्टिंग जो फाइल्स खुली हुई है सबलाइम में वो मैंने क्लोज कर दी। Then java folder पे राइट क्लिक किया, न्यू फाइल, कंट्रोल एस से मैंने इस फाइल को सेव कर दिया pattern टू डॉट java नाम से। नाउ यहाँ मैंने एक क्लास क्रिएट कर दी पैटर्न टू, इसमें मेन फंक्शन हम लोगों ने क्रिएट कर दिया। नाउ हमने दो वेरिएबल लिए, इंटीजर I and जे। अब देखिए जो ये पुराना पैटर्न है इसमें क्या हो रहा है, एक से पाँच तक की काउंटिंग प्रिंट हो रही है और लाइन चेंज होने का काम हो रहा है। ये काम ओवरऑल कितनी बार रिपीट हो रहा है, फाइव टाइम्स। तो सबसे पहले मैंने j equal to one से j less than equal to five j plus plus and इसमें हमने प्रिंट करवा दिया j की वैल्यू को, ln हटा दिया, लाइन चेंज नहीं होनी चाहिए। एंड इस लूप के बाहर हमने लाइन को चेंज कर दिया। तो अभी क्या होगा, ये एक से पाँच तक की गिनती प्रिंट करेगा, then line change हो जाएगी। इस काम को ओवरऑल पांच बार रिपीट करना है। तो हमने इसे पुट कर दिया आई के लूप में, I equal to one से i less than equal to five, i plus plus and ये जो पूरा कोड था हमारे पास एक से पाँच तक की गिनती और लाइन चेंज वाला काम, इसे हमने डाल दिया आई के लूप के अंदर। Now see guys, ये क्या करेगा, जो अंदर वाला लूप है वो एक से पाँच तक की गिनती प्रिंट करने का काम कर रहा है, लाइन चेंज कर रहा है, और जो बाहर वाला आई का लूप है वो एक से पाँच तक चलेगा एंड पांच बार इस काम को रिपीट करेगा। तो एक से पाँच तक की गिनती, लाइन चेंज वाला काम जो है वो टोटल पांच बार रिपीट हो जाएगा। आइए आउटपुट दिखाता हूँ। आउटपुट दिखाने के लिए राइट क्लिक किया हमने, ओपन कंटेनिंग फोल्डर में गए, then address bar में जाके टाइप किया हमने C M D java C pattern two dot java. अगर कोई एरर होगी तो एरर आएगी, अभी कोई एरर नहीं है तो प्रॉम्प्ट आ गया हमारे सामने। नाउ हमने इसे रन कराना है तो हमने लिया java पैटर्न टू, तो एक से पाँच तक की काउंटिंग आ गई। अभी देखिए गाइज, जो इस वीडियो में हम प्रोग्राम बना रहे हैं मेनली, देखिए आई की वैल्यू इनिशियली क्या है, पहली बार वन है, जब आई की वैल्यू वन है तो काउंटिंग वन से केवल वन तक ही प्रिंट हो रही है। देन आई की वैल्यू बढ़कर के यहाँ पे टू होगी। जब आई की वैल्यू टू है तो काउंटिंग वन से स्टार्ट होके कहाँ तक जा रही है? टू तक। इसी तरह से आई की वैल्यू जब थ्री है तो वन से थ्री तक, आई की वैल्यू फोर है तो वन से फोर तक, आई की वैल्यू फाइव है तो वन से फाइव तक। जो भी पैटर्न के प्रोग्राम मिलेंगे उनमें आपको आइडेंटिफाई करना है, या तो देखिए राइट साइड के अंदर चेंज हो रहा होगा वैल्यूज या लेफ्ट साइड में चेंज हो रही होगी। तो राइट साइड में जो चेंज हो रही है हमारे पास आई की वैल्यू, दैट मीन्स आई का लूप एक से पाँच तक सेटअप करना है, ठीक है। और जो एक्चुअल वैल्यूज प्रिंट हो रही है जे से प्रिंट हो रही है, तो जे हमेशा स्टार्ट कहाँ से हो रहा है? वन से। अब वन के बाद जैसे टू आ रहा है, फिर वन के बाद टू, फिर थ्री आ रहा है, दैट मीन्स इंक्रीजिंग ऑर्डर है। तो जो आई वाला लूप है वो तो हमने एक से पाँच तक ही रखा। Then j equal to one से स्टार्ट किया और j less than equal to हमने कर दिया आई। पहली बार आई की वैल्यू वन है तो जे का लूप वन से वन तक चलेगा। दूसरी बार दूसरी बार आई की वैल्यू टू हो जाएगी तो जे का लूप वन से टू तक। तीसरी बार आई की वैल्यू तीन है तो वन से थ्री तक चलेगा जे का लूप। देन आई की वैल्यू चार है तो जे का लूप वन से फोर तक, आई की वैल्यू पाँच है तो जे का लूप वन से फाइव तक चलेगा। फिर आई की वैल्यू छः होएगी, छः होते ही i less than equal to five की कंडीशन हो जाएगी फॉल्स, तो लूप खत्म हो जाएगा। आइए इसको अब हम रन करते हैं। पहले मैंने किया कंपाइल, देन मैंने इसे कर लिया रन, तो ये आ गया हमारा आउटपुट। सो गाइज उम्मीद करता हूँ कि ये पैटर्न का प्रोग्राम आपको समझ आया होगा। कोई डाउट रह जाता है तो आप इस वीडियो पर कमेंट करके अपने डाउट मुझसे क्लियर कर सकते हैं। गाइज अगर आपको ये वीडियोस अच्छे लग रहे हैं, आप प्रोग्रामिंग सीख पा रहे हैं, तो मैं रिक्वेस्ट करूंगा आप अपने दोस्तों के साथ इन वीडियोस को एंड मेरे चैनल को शेयर करें ताकि वो लोग भी अपने प्रोग्रामिंग के नॉलेज को इम्प्रूव कर सकें। Thanks for watching this video guys, have a nice day.